नमस्कार मेरा नाम आशित प्रकास है और आप देख रहे हैं शब्द साची अभी मैं मौझूद हूँ रिवा विधान सभा में जहां हम बात करेंगे मद्द परदेश चुनाव को लेकर रिवा विधान सभा के लोगों के मन में क्या है इस बार यहां से चुनावी मैदान में इंजिनियर राजेंदर शुकला है भाजपा से तो वहीं कॉंग्रेस से इंजिनियर राजेंदर शर्मा है कॉंग्रेस से और एक और इंजिनियर है दीपक सिंग पटेल जो की आम आदमी पार्टी से चुनावी मैदान में है अब लोगों ने मन में क्या ठाना है किसे देंगे अपना समर्थन यही हम लोगों से जानने आए हैं तो चलिए लोगों से जानते हैं कि लोगों के मन में क्या है क्या जोड़ी थोड़ी एक सिवराजी बने इसकी भी तो अपील की जा सकती है ने मैं यह नहीं चाहते हैं कि विदाई हो जाए वो सरकार में पर मुख्यमंत्री ना बने कोई और भी आदमी आए ने डिसीजन ले अब जो भी हो नाम तो मुझे नहीं पता पर और भी कोई आए जो यह सब चीजों पर काम कर सके अच्छा सा काम पटवारी गोटाला उसके लिए तो बैतरी तभी तो उसने किया राहूल गांदी यहां कहाएंगे राहूल गांदी यहां कहाएंगे कि अधर को वोटिंग चाहिए नहीं मा तो नहीं डातों बोटर आईडी काड़ नहीं है ना वी एक ना रोजगार है मैं अभी एक टूटर हूं कोचिंग पिचलाता हूं सरकारी नोकरी लगी थी पर ज्वाइन नहीं हो पाया हो गया कुछ परसनल इस हूथा विंद छेद्र जो की भाजपा का गड़ रहा है पिछले कई वरसों से और जो रिवा सीठे विधान सवा सीठे जहां मैं मौजूद हूँ अभी यहां भी कॉंग्रेस का सुखा पन रहा है मतलब इनके लिए रेगिस्तान साबीत हुआ है एक बार फिर से इंजिनियर राजन सर्मा जो है इंजिनियर राजन सर्मा के सामने है इस बार के चुनाव में क्या कुछ उम्मीदे है राजन सर्मा जी के लिए देखिए जहां तक आपने इंजिनियर से इंजिनियर की तुलना की है तो इंजिनियर राजन सर्मा बिना विधायक बने उन्होंने अपनी इंजिनिरिंग को सावित किया है और रीवा के अंदर सिल्पी प्लाजा बनाया जो सिल्पी प्लाजा है वो रीवा की पहचान के अध्यम से कि राजेंड शर्मा जी का विजन बड़ा है। दोसरी तरफ जहां राजेनद शुकला जी की बात आपने कहा है। राजेन शर्मा जी का विजन राजेन शुकला जी से कई गुणा बड़ा है। लेकिन वो तो कह रहे हैं कि पहले का रिवा और आज की रिवा में बहुत अंतर है। आज का रिवा चमकता हुआ रिवा है। बड़े-बड़े बैनर पोस्टर लगे हुए हैं बाहर। आप बैनर और पोस्टर से किसी शहर की चमक नहीं देख सकते हैं। आप देखिए 20 वर्स पहले रिवा में कितने लोगों को रोजगार मिला करता था। आज राजिन शुकला जी हिसाब देदे रिवा के अंदर 20 वर्सों में कि रिवा शहर के अंदर जिले की बात छोड़ दीजे। शहर के कितने नौजवानों को रोजगार या सरकारी नौकरी या गिनती कर लें कि कितने पढ़े लिखे नौजवान बेरोजगारी के मार से अच्छान होगी एहां कि राज्ण शुकला जी का काम अच्छा नहीं रहा इस पंचवर्शी में या फिर वो जаб से विधायक है तो फिर भी जब इंका काम अच्छा नहीं रहा, तो कॉंग्रेश अपना जगह क्यों नहीं बना पा रही है, कॉंग्रेश को हर बार यहां पर जीःत का ही सामना क्यों करना पर रहा है, वो सारी मिठक जो है भ्रम जो है इस वार तूटेंगे आप रिपोर्टर हो आप चैनल के चलाने वाली लोग हो मेडिया की लोग हो आप शहर के अंदर घूमिए यहां का नौजवान यहां का आम मतदाता जो है परिवर्तन के मूड में है और भारी परिवर्तन की संभावना है रिवा सहर में भी और रिवा जिले में प्रदेश में भी है एक सवाल और है मेरा इंडिया गठवंधन और इंडिया गठवंधन के घटक दल आम अगनी पाटी भी आपके यहां परती दौंदी है वो भी इंजिनियर है युवा है दीपक सिंग पटेल है तो यहां पर इस इ जागरूक मतदाताओं का छेत्र है यहां कोई जातिवाद पर बोट की बात नहीं होती है यहां तो इसवार का जो बोट है वो आप समझे किरीवा के भविश्य का है नौजवान के भविश्य का है कानून वेवस्था को ले करके है स्कूल, कॉलेज के सिक्षा में बहतर सुधार के लिए और इस तरह के एजुकेशन के संसाधन बढ़ाने के दिर्श्य कोंड से रीवा में इस वार का चुनाओ है जहां तक राजेन शुकला की आप बात करते हो मैं तो आप से पूछना चाहता हूँ और मैं आपके माध्यम से उनसे भी सवाल करना चाहता हूँ कि अब्धेश प्रताप सिंग विश्व विद्याल है किस था अपना कांग्रेस के जमाने में हुई दूसरी कोई चाहे मेडिकल के इनवस्टी हो या इंजिनेरिंग के छेतर में कोई ऐसा संस्थान हो जो राजन शुकला जी ने खोलने का प्रयास कियो हो आप समझे कि यहां का टियरस कालेज, साइन्स कालेज, माडल स्कूल, संजय गांधी हास्पिटल तमाम ऐसे संसाधन जो हैं जो रीवा की मूल भूत पहचान है वो केवल कांग्रेस के जमाने में स्थापित हुए यहां तो आप समझे कि एसिया का सबसे बड़ा प्लांट कहते हैं कि सोलर प्लांट जो है आपके गुढ़ में लगा है लेकिन आप उसमें जाच करिए, सर्वे करिए किरीबा के कितने नौजवानों को रोजगार देने का काम उस सोलर प्लांट में मानी राजन शुकला जी के माध्यम से या उनके नेतरतों में भारती जनता पार्टी के सरकार ने देने का काम किया है तो यहां तो शिर्फ बैनर जैसा कहते हैं कि बैनर लगा के और आपने सड़क थी यह हमारे यहां जो बाईपास से लेकर और आपके रिलवे स्टेशन तक उधर के बाईपास तक जो सड़क जाती है पिछले बीस वर्सों में कम से कम पचास वार इसको खोदा गया बनाया गया खोदा गया बनाया गया यही काम चलता रहा कुल मिला के रीवा के संसाधनों में सरकारी पैसे की लूट राजिन शुकला जी के नेतरत्तों में होती रही एक सवाल जो आप साइच छोड़ दी एं मैं इंजिनेर दीपक सिन्ग पठेल के वारे में पूछ रहा था और इंडिया गटवंधन के वारे में पूछा था देखिए यह हमारे राष्टी नेत्रतों का प्रश्ण है राष्टी अस्तर पर जो भी इंडिया गट बंधन संबन्द में बाते हैं या जो भी निर्णेय हैं उस अंदर में हमारे राष्टी नेत्रतों से सवाल-जवाब अगर आप लोग करेगे तो मैं समझता हूं कि ज्यादा बहतर वो जबाब देंगे उस अंदर में मुझे कुछ नहीं कहना है तो यहां क्या इंजिनियरिंग जो दीपक सिंग पटेल है नुकसान पहुचा रहे हैं आप इंजिनियर दीपक सिंग पटेल चुनाव लड़ रहे हैं स्वाभाविक चीज है कि वो हरतरह से कोशिश करेंगे बोट लेने का प्रयास करेंगे वो अपनी बात रखेंगे भारती जनता पार्टी के जो प्रत्यासी है अपनी बात रखेंगे और कांग्रेस पार्टी के हमारे प्रत्यासी जो राजेन शर्मा जी है वो अपनी बात रखेंगे और सबसे बड़ी बात मध्यप्रदेश के अंदर आपको कोई आम आदमी पार्टी का कोई असर इसलिए नहीं है कि ठीक जिस तरह से करनाटक में 11 विधायकों को भारती जनता पार्टी के लोगों ने खरीद कर कांग्रेस पार्टी की सरकार को तोड़ने का काम किया था और उसका जवाब करनाटक की जनता ने 136 सीटे कांग्रेस पार्टी को देकर प्रचंड महमत के साथ सरकार बनाने का काम किया है उसी की पुनरा ब्रत्य आपके मध्यप्रदेश में होने वाली है कि मध्यप्रदेश में कमल नाज जी के नेतरुत में चलने वाली वो सरकार जो किसान का करजा माप कर रही थी जो बिटिया की साधी में 25,000 रुपए जो मिलते थे जो दलाली के भेट शड़ते थे जिसे 59,000 रुपए किया जो पैंसन की राज को 300-600 रुपए किया था और एक खजार करने का जिनका लक्ष था जिनके नेतरुत में 100 यूनिट विजली का बिल मात्र 100 रुपए लगा करता था ऐसी सरकार को तोड़ के और जनविरोधी सरकार लूट पार्ट की सरकार जो सिवराज सिंगो और भारती जनता पार्टी के लोगों ने बनाय था उसका जवाब देने के लिए 17 तारीक का इंतजार इसमद्ध प्रदेश की जनता और रिवा जिले की जनता कर रही है और मैं आपको बताना चाहता हूँ आपको ये सारी जानकारियां भी है कि तमाम ऐसे सर्वे ऐसी एजनसियां जो सरकार खुद उनके RSS के लोग करा रहे हैं और उन तमाम सर्वों में एक ही रिपोर्ट आ रही है कि मद्ध प्रदेश के अंदर 145-46 से लेकर 155 सीटे कांग्र कांग्रेस पार्टी को जनता देने जा रही है और प्रचंड बहुमत के साथ कमल नाज जी की सरकार मद्ध प्रदेश में उनके नेतर तुमें बनने जा रही है कांग्रेस पार्टी की सरकार मद्ध प्रदेश में बनने जा रही है तो सचमे इस बार रिवा में जो सुखाड नसे के चपेट में हैं, तो नसे से भी मुक्ती दिलाई जाएगी, जब कांग्रेस की सरकार आएगी, पूरे प्रयास किये जाएंगे, कि युवाओं को रोजगार मिले, और सिक्षा मिले, सिक्षा और स्वास्त की सुगम बेवस्था बनाई जाएगी, पुराने जितने और स्वास्त में ध्यान दिया जाएगी, तो आपको क्या लगते हैं, भारती जन्ता पार्टी ने कितना विकास किया है, जिक्षा होती है, कि नई सरकार आएगी, तो कुछ नहीं करें, तो कि अच्छा अच्छी है, विकास करें, सिक्षा स्वास्त, साड़कें बिजली पानी इससे जियान दे सोगे यह बहुत किछ गिया है वाजपा नी किया है किया कुछ गलत नहीं होगा सब सही है जनता चाहा रहes थोड़ा सा परिवर्तम चाह रहे परिवर्तम तो है जनता चाहा रहे है बहुत सारी समभाबनाएं हैं, बहुत सारी है, Congress भी है, BJP भी है, लेकिन विकास कि अगर बात करें तो विकास तो BJP नहीं किया है, हमारे पांकि देखिए Let's see क्या होता है, पांकि जंता DECIDE करे कि क्या होगा विकास क्या किया है देखिए रीवा की अगर व्यक्तिकत रीवा की बात करें तो रीवा में तो बहुत विकास हुआ है देखिए आज आप जो बिल्डिंग्स देख रहे हैं इतने फ्लाई ओवर्स देख रहे हैं बहुत सारी चीज़ें देख रहे हैं यह बीजेपी की ही देन कॉंग्रेस ने क्या किया हमारे इसाब से तो कॉंग्रेस ने कुछ नहीं किया बस रोजगार के मामले में तो मैं जरूर बोलूंगा ये दो चीजे हैं देखिए पहली चीज तो अगर रोजगार की बात करें पहले ब्रस्टाचार जादा था कैसे ब्रस्टाचार कह सकते हैं कि जैसे पहले आपका जो जैसे आपने कोई फार्म भरा तो पैसे दे के भी काम हो जाते थे लेकिन आप वो वाला सिस्टम नहीं रह गया कि आप पैसे दे के काम करा सकते हैं जब result डिक्लियर होगा तब देखा जाएगा कौन दोसी है देखी नेता अपनी जगह साब अच्छे है राउल गांदी भी अच्छे है उनको भले पपू बोलें लोग वो भी अपनी जगह अच्छे है मोदी जी भी अच्छे है देखी जनता क्या डिसाइड करती है हमारे इसाब से BJP हमारे लिए बेस्ट है पांकी सब जानते नरेंदर मोदी जी के बारे में अब नरेंदर मोदी जी के बारे में हम क्या पूरा देश बोल रहा है तो सब जो बोल रहे हैं सही बोल रहे होंगे तो बढ़िया है अच्छे नेता है विकास चल रहा है पूरी देखिए पहले देश कहां पे था अप देश की आप अगर अपनी काउंटिंग देखेंगे कई चारी चीजों में चाहे जीडीपी की बात करें या किसी भी लेवल पर बात करें अपना देश आगे बढ़ रहा है अगर कॉंग्रेस की टाइम की बात करेंगे तो आप वहीं बहुत पीछे था देश हमारा अगर आपकी बात करें तो काफी अच्छा है बेटर है मत पर देश में तो इस बार देखें विजेपी की आनी चाहिए अप ऐसी चर्चा पे है मार्केट जो महूल है आप कि आम हम तो देखिए जो है दोनों में खुस है कि हमारे पास दोनों आदमी है जैसे की हमारा घर है दोनों हमारे आगल बगال है कांग्रेस विजेपी घर के बगल ही है जो भी रिवह में आयंगे सब बगल मी रहेंगे अब ही हमें हैं तेकि अब वह लेकिन आते तो हम सुपला जी ही है वह नहीं कर चल रहा है मार्केट में हैं संतिंग दोनों का है बराबरी ट्रक कर रहा है इस वार है बहुत कुछ की है जैसे बहुत कुछ कियón दे बहुत कुछ की हैं जैसे जबसे वो आए माण से बिजली समस्या या रोड ले आप हाइवे यहां की किसी भी एरिया में आप चले जाओं हर जग है रोड आपको साब मिलेगा ना करहा जाए किसी गामेर एरिया में हो बाकि तो हाइवे और छोटी मोटे जो रोड हैं सब एक नंबर की हैं और आपका यह जैसे हास्पिटल बगर बहुत चीजों में बदला होना चाहिए लेकिन बाकि हम तो भाई महले किनाते हमारे वही हैं अच्छा यहां आदमी पार्टी का तो नहीं कहा जाता कुछ हम कुछ नहीं बोल सकते हैं उसमें कहा है कि उस इनके दो लोगों के आगे उनका कहा भी और खास्तों रीवा में नहीं नहीं लगता है माद परदेश की बार नहीं करते हैं यहां रीवा की आठो विधान सभा की जो है तो नहीं जान नहीं नहीं नो अमीद थांक ऐसे ही कंटेंट्स के लिए बने रहे शब विसाची के साथ और चैनल को लाइक शेर और सब्सक्राइब करना ना भूले